Good morning students, class eighth के मैथ्स के इस लेक्चर में स्क्वायर रूट्स निकालना सीखेंगे जब हमारा नंबर जो हो डिसमल फॉर्म में हो। प्रीवियस लेक्चर में हम लोग वहाँ भी स्क्वायर रूट निकाले थे परफेक्ट स्क्वायर नंबर का बाय लॉन्ग डिवीजन मेथड। वहाँ पे नंबर हमारा डिसमल फॉर्म में नहीं था। यहाँ भी हम लोग लॉन्ग डिवीजन मेथड से ही निकालेंगे, लेकिन नंबर हमारा डिसमल फॉर्म में होगा, ठीक है। तो इसको देखते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन है इवेलुएट रूट अंडर 1.69। अब 1.69 इसको इवेलुएट करना है, इसका स्क्वायर रूट निकालना है, ठीक है। तो इसका हम सोल्यूशन देखते हैं। तो यहाँ पे हम लिख देंगे पहले 1.69। अब राइट साइड से दो दो का हम लोग पेयर लगाएंगे, तो पहले सिक्स नाइन का एक पेयर हो जाएगा, फिर वन यहाँ पे सिंगल रह जाएगा, ठीक है। अब जिस नंबर से डिवाइड करेंगे उतना ही टाइम्स करते हैं, मतलब यहाँ पे ऐसा नंबर लिखना हो जिसका स्क्वायर या तो वन हो या वन से जस्ट लेस हो। तो यहाँ पे वन इंटू वन वन होता है, तो हम वन से डिवाइड करेंगे वन टाइम्स वन आ जाएगा। अब वन वन ये कैंसिल हो जाएगा, ठीक है। फिर वन में वन ऐड कर दिए, टू आ गया यहाँ पे। अब इसके बाद क्या होगा, यहाँ पे डिसिमल है वन के बाद, तो हम लोग यहाँ क्वेश्चन में भी वन के बाद डिसिमल पुट कर देंगे। अब यहाँ पर क्या आ जाएगा, सिक्सटी नाइन। अब जो डिजिट यहाँ पे रखेंगे वही हमको क्वेश्चन में लिखना होता है। तो ट्वेंटी थ्री इंटू थ्री करेंगे तो ये कितना आ जाएगा, सिक्सटी नाइन। और सिक्सटी नाइन से सिक्सटी नाइन हमारा क्या हो जाएगा, माइनस होकर ये कैंसिल हो जाएगा। अब यहाँ थ्री को हम लोग ऐड कर देंगे तो ये ट्वेंटी सिक्स आ गया। तो देयरफॉर ये square root one point six nine किसके इक्वल हो जाएगा, तो ये हमारा वन पॉइंट थ्री के इक्वल आ जाएगा। सेकंड क्वेश्चन है evaluate square root forty two point two five, ठीक है। अब यहाँ पे इसका स्क्वायर रूट निकालना है, तो यहाँ भी वही काम करेंगे, राइट साइड से दो दो का हम लोग पेड़ लगाते हैं, ठीक है। तो यहाँ भी दो पीरियड आ गया, डिसमल से एक लेफ्ट में हो गया, एक राइट में हो गया। अब यहाँ पे हमको एक ऐसा नंबर सोचना है जिसका स्क्वायर करें तो या तो 42 आए या 42 से जस्ट पहले आए, उससे जस्ट लेस नंबर आए। तो 42 कोई परफेक्ट स्क्वायर नंबर होता तो नहीं है, तो यहाँ पे हम 6 को 6 से मल्टीप्लाई करेंगे, ठीक है। 6 का स्क्वायर लिखेंगे, कितना हो गया ये 36, और 42 से 36 को माइनस करेंगे तो कितना आएगा, 6 आ गया। अब ये 6 में 6 को हम लोग ऐड कर देते हैं, ये 12 आ जाएगा। अब इसके बाद जो डिसिमल है, इस डिसिमल को हम लोग कहाँ लिखते हैं, क्वेश्चन में। अब 25 यहाँ पे आ जाएगा मेरा, ठीक है, जो सेकंड पीरियड इसका है। अब यहाँ पे 12 पहले से था, अब यहाँ पे जो डिजिट रखते हैं ना उसी से हम लोग क्वेश्चन में भी, क्वेश्चन में उसी को लिखेंगे और ये दोनों आपस में मल्टीप्लाई हो जाएगा। तो यहाँ पे हम 5 लिखे हैं इसलिए क्वेश्चन में भी 5 आ गया। अब 125 को हम लोग 5 से मल्टीप्लाई कर देंगे तो ये आ जाएगा 625 और ये माइनस होकर कैंसिल हो गया। और फिर यहाँ 125 में 5 को हम लोग ऐड कर दिए तो 130 आ गया। Therefore square root of forty two point two five ये कितना हो जाएगा, इक्वल हो जाएगा 6.5 के। थर्ड क्वेश्चन में भी दिया इवेलुएट, क्वेश्चन है हमारा square root nine point eight five nine six, ठीक है।
अब ये पाँच डिजिट का नंबर है, इसका भी स्क्वायर रूट निकालना है। तो हम लोग क्या करेंगे, डिसमल के राइट में जो डिजिट है इसमें दो दो का पेयर लगाएंगे, ठीक है। और यहाँ लेफ्ट में क्या हो गया, सिंगल लाइन एक नंबर बच गया। अब हम लोग जानते हैं थ्री का स्क्वायर नाइन होता है, तो थ्री को हम लोग थ्री से मल्टीप्लाई कर दिए, नाइन आ गया, ये टर्म कैंसिल। अब इसके बाद क्या होगा, यहाँ पे डिसिमल आ जाएगा। अब हम लिखेंगे यहाँ पे एटी फाइव को और थ्री और थ्री ऐड करके सिक्स ला देंगे। अब एटी फाइव आ गया, तो यहाँ पे क्या किया हम लोग वन पुट कर दिया, ठीक है ना। सिक्सटी वन वन जा क्या हो गया, सिक्सटी वन। अब एटी फाइव से सिक्सटी वन को माइनस करेंगे हम लोग तो ये ट्वेंटी फोर आ जाएगा। अब सिक्सटी वन में वन को ऐड कर दिया, सिक्सटी टू आ गया। अब इसके बाद हम लोग क्या करेंगे, यहाँ पे नाइन्टी सिक्स लिख देंगे। अब यहाँ सिक्सटी टू है, जो डिजिट हमको यहाँ पे लिखना है वही क्वेश्चन में भी लिखना है, तो हम यहाँ पे फोर लिखे हैं। आप इसको ट्राई कर सकते हैं, ठीक है। थ्री रखे, फोर रखे, फाइव रखे, चेक कीजिएगा, वो समझ में आ जाता है, ठीक है। अब यहाँ फोर रखिए, सिक्स ट्वेंटी फोर को हम लोग फोर से मल्टीप्लाई कर दिए तो ये हमारा नंबर क्या आ गया, two thousand four hundred ninety six. अब ये माइनस होकर हमारा कैंसिल हो जाएगा और फोर को ला के ऐड कर देंगे तो ये हमारा आ गया सिक्स हंड्रेड ट्वेंटी एट। अब यहाँ पे स्क्वायर रूट क्या होगा इसका, तो therefore square root of nine point eight five nine six is equal to three point one four. Question number four है, evaluate root under zero point four two two five. तो यहाँ पे उसको हम लिख दिए और फिर राइट से दो दो का पेयर लगा दिए, तो पहले टू फाइव का हो गया, फिर फोर टू का हो गया, और डिसमल से पहले जीरो है, यहाँ पे कोई नंबर या कोई डिजिट तो है नहीं, ठीक है ना। तो इसको हम लोग छोड़ देंगे, ठीक है। क्वेश्चन में पहले हमारा डिसिमल आ जाएगा। अब हम लोग यहाँ से डिवाइड करना शुरू करेंगे और फोर्टी टू है तो सिक्स को हम लोग सिक्स से मल्टीप्लाई कर दिए, सिक्स का स्क्वायर थर्टी सिक्स आ गया। फोर्टी टू से हम लोग थर्टी सिक्स को माइनस कर दिए, कितना आ गया, सिक्स आ जाएगा। अब सिक्स सिक्स ऐड कर देंगे ट्वेल्व आ जाएगा। अब यहाँ पे आ गया हमारा ट्वेंटी फाइव, तो ये नंबर हो गया सिक्स हंड्रेड ट्वेंटी फाइव। तो यहाँ भी फाइव लिखेंगे और क्वेश्चन में भी फाइव लिखेंगे। अब वन ट्वेंटी फाइव को फाइव से हम लोग मल्टीप्लाई कर देंगे तो ये आ जाएगा सिक्स हंड्रेड ट्वेंटी फाइव। अब ये माइनस हो गया, कैंसिल हो गया, और फिर फाइव को ला के वन ट्वेंटी फाइव में ऐड कर देंगे तो ये हमारा कितना हो जाएगा, वन हंड्रेड थर्टी। तो therefore square root of zero point four two five ये हमारा कितना हो जाएगा, जीरो पॉइंट सिक्स फाइव। यहाँ पे हम लोग जीरो पहले एक लिख देते हैं डिसमल से लेफ्ट में, ठीक है। तो इस तरह से हम लोग और कोई नंबर डिसिमल फॉर्म में है तो उसका स्क्वायर रूट निकाल लेंगे। अब नेक्स्ट देखते हैं, to find the value of square root correct up to certain place of decimal. अब इसमें हम लोग को स्क्वायर रूट निकालना है correct up to certain place of decimal. मान लीजिए कि अगर कोई क्वेश्चन दिया हो जिसमें दिए कि दो प्लेस ऑफ डिसिमल तक इसका स्क्वायर रूट निकालिए, तो हम लोग पहले क्या करेंगे, तीन प्लेस ऑफ डिसिमल तक उसका वैल्यू निकालेंगे और फिर आंसर में उसको लिखने के समय राउंड अप कर देंगे उसको टू प्लेस में। और क्वेश्चन में दिया हो कि थ्री प्लेस ऑफ डिसिमल तक करेक्ट वैल्यू निकालिए उसका, तो हम लोग फोर प्लेस ऑफ डिसिमल तक वैल्यू निकालेंगे और फिर उसको लास्ट में राउंड अप कर देंगे हम लोग थ्री प्लेस ऑफ डिसिमल तक। अब इसको एक क्वेश्चन से समझते हैं।
क्वेश्चन नंबर फाइव है evaluate square root two correct up to two places of decimal. अब यहाँ पे रूट टू का हमको वैल्यू निकालना है, जो कि करेक्ट कहाँ तक हो, टू प्लेस ऑफ डिसमल तक, ठीक है। तो इसको हम लोग पहले निकालेंगे थ्री प्लेस ऑफ डिसमल तक इसका वैल्यू रूट टू का, और उसको फिर हम लोग राउंड अप करके टू प्लेस ऑफ डिसमल तक लिखते हैं। अब रूट टू का वैल्यू थ्री प्लेस तक निकालने के लिए हमने इसको लिखे हैं टू पॉइंट, यहाँ डिसमल लिख दिए हैं zero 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 zero, means यहाँ पे तीन पेयर हम लोग बना दिए हैं टू के बाद। ये वैल्यू क्या है, टू ही हमारा, two point zero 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 means ये टू ही है। अब इससे रूट टू का वैल्यू निकलेगा थ्री प्लेस ऑफ डिसमल तक, ठीक है। अब इसको हम लोग डिवाइड करते हैं, लॉन्ग डिवीजन मेथड से इसका स्क्वायर रूट निकालते हैं। अब यहाँ पे टू है तो वन इंटू वन वन हो गया, टू माइनस वन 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 आ गया, यहाँ पे डिसमल डिसमल पुट कर दिया हम लोग। अब ये दो जीरो जो है यहाँ पे आ गया तो ये हंड्रेड हो जाएगा, वन में वन ऐड कर दिया टू हो गया, तो क्या हुआ ट्वेंटी फोर फोर जा कर दिया नाइन्टी सिक्स। अब हंड्रेड से नाइन्टी सिक्स माइनस हुआ फोर आ गया, ठीक है। फिर इसके बाद ये दो जीरो यहाँ पे आ जाएगा तो ये फोर हंड्रेड हो जाएगा। अब ट्वेंटी फोर में फोर ऐड कर दिए ट्वेंटी एट आ गया। अब यहाँ पे वन रखेंगे तो two hundred eighty one one जा टू हंड्रेड एटी वन, और फिर फोर हंड्रेड से टू हंड्रेड एटी वन को माइनस करेंगे, ठीक है, तो ये हमारा आ जाएगा वन हंड्रेड नाइनटीन, फिर दो जीरो ये यहाँ पे आ गया। अब इसमें टू हंड्रेड एटी वन में वन को ऐड कर दिए टू हंड्रेड एटी टू हो गया। अब इसको हम लोग फोर टाइम्स मल्टीप्लाई करेंगे तो ये हमारा आ जाएगा ये number eleven thousand two hundred ninety six. अब इसको हम माइनस करेंगे तो यहाँ पे आ जाएगा हमारा सिक्स हंड्रेड फोर। अभी ये हमारा परफेक्ट स्क्वायर नंबर नहीं है इसलिए रिमाइंडर जीरो नहीं आएगा। इसको लॉन्ग डिवीजन को और हम लोग आगे करें और लॉन्ग करें तब भी कभी यहाँ पे रिमाइंडर जीरो नहीं आने वाला, क्योंकि ये परफेक्ट स्क्वायर नंबर नहीं है। और फोर को ला के यहाँ पे ऐड कर दिए, ठीक है। तो देयरफॉर रूट टू का वैल्यू हमारा क्या आ जाएगा वन पॉइंट फोर वन फोर, ये तीन प्लेस तक आ गया। अब इसको हम लोग राउंड अप करेंगे टू प्लेस तक तो ये हमारा हो जाएगा one point four one correct up to two place of decimal, ठीक है। तो इस तरह से हम लोग स्क्वायर रूट निकालेंगे। अब एक क्वेश्चन नंबर सिक्स है, evaluate root three correct up to three place of decimal. अब इसको आप लोग खुद से सोल्व कीजिएगा, तो इसका वैल्यू कहाँ तक निकालिएगा आप लोग, डिसमल के चार डिजिट बार तक, ठीक है। यहाँ पे थ्री पॉइंट लिख के इसका चार पेयर बनाइएगा जीरो का, फिर उसके बाद तीन प्लेस तक उसका हम लोग आंसर लिखेंगे, ठीक है। आज के लिए इतना ही, thank you, have a nice day.